जम्मो कश्मीर से बड़े खबर आ रही है सूत्रों के मताबिक जम्मो और उधंपूर में जैश के आतंग की आतंगाती हमले की साज़िश रच रहे हैं 14 फरवरी को भी जैश के आतंगी नहीं पुल्वामा में आतंगाती हमले को अंजाम दिया था जाहर है जैश पाकिस्तान की शेह पर इस तरह की हमले की साज़िश रच रहा है आतंगाती साज़िश को अंजाम तक पहुँचाने के लिए 4-4 आतंगबादियों के दो दस्ते जैश ने रवाना किये हैं जानकारी के मताविक आतंकी संगठन जैश का पहला आत्मगाती दस्ता पीयोके में तत्ता पानी इलाके में पहुंच चुका है जो की जम्मू के पुंच में मेंधर सेक्टर के पास है दूसरा आत्मगाती दस्ता नदी की रास्ते कट्वा में घुसने की फिराक में है नितीश कुमार हमारे सेहोगी पोलन पर मरूद है नितीश पुलवामा जैसे हमले की साज़िश में है आतंगवादी ये जानकारी सुरक्षा एजिंसों की चिंता बढ़ाने वाली है पिल्कुल जस्पीत जिस तरह से अभी पाकिस्तान में क्रैकडाउन चल रहा है जो पाकिस्तान ये दावा कर रहा है कि वो जो एक क्रैकडाउन कर रहा है मसूद अजर और जो जैशे महम्मद के और्गनाजेशन्स हैं उसके उपर और साथ में मसूद अजर का जो भाई है रौक्सगर उसको भी जो हिरासत में लेकर पूस्ताज की जा रही है ऐसा लगता है ये बिल्कुल आईवाश है इससे ये पूरी तरह से प्रूफ हो जाता है क्योंकि अभी पुलवामा हमले को एक महने भी नहीं गुजरे है 14 फरवरी को ये हमला हुआ था और अभी एक महने भी नहीं गुजरे है जैश ने अब जम्मू को दहलाने के लिए एक फिदाईन का चार चार फिदाईन का दो दस्ता बनाया है और ये दोनों दस्ता जो है वहाँ से रवाना भी कर दिया गया है एक दस्ता जो है प्योके में जो मेंडर सेक्टर है जम्मू का है पूंच इलाके का उसके अपोजिट तपता पानी में पहुंच चुका है और दूसरा दस्ता जो है वो कथवा में घुज कर जमूग शेहर में अपडेट हम आप से लेंगे फिलहाल शुक्री आपका हुआ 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 है